कि ओके हम फ्रड ऑप्रेशन तूडू लिस्ट आप बना रहे थे यूजिंग रियक्ट नेटेव रिडक्स ठीक है रिडक्स की इंप्लिमेंटेशन करते हुए तो हमने दो फुचर्ज अभी तक बना लिये हैं हां नूमबर वन इस एड आइटम एनदर वन इस डिलीट ठीक है अचा पहले हम चला कर देख लेते हैं कि क्या प्रोशार्श है हमारा अम जरा कॉंसोल लेते हैं अपना रियक्टनेटव हम्स है उन्सोल भी देख लेते हैं साथ के साथ यूजिंहर्म्स हो बोगे कर लिया कंफिगेर हमारी 8.881 ओट डन हिवा पाट है बोगे जब आपके एप्लिकेशन चल रही होगी ना तब ही वर्क करें गई है जहां एप्लिकेशन क्लोज हुई यह एरर आके बंद हुई यह बंद हो जही है है हम ओपन कर लेते हैं इस्पेक्ट अलिमेंट है हमारे पास सक्सेश्फुली कुंसोल ओपन है ठीक है जरह एप्लिकेशन को रंग करके देख लेते हैं थोड़ा सा सही है मेरे पार रिडक्स सेट्स आ रहे है विच है देट ओफ जीरो ठीक अच्छा यहां लिखता हूं एड़ सक्सेश्फुली एड़िट निक क्या हां क्या कौन सी स्टेट हां वो कुंसोल हाथ क्या कॉंपोनेंट को रेंडरिंग कर रहा है कोई मसला नहीं इसका कुंग कुंसोल बात में बंद कर दोगे ठीक है आते हैं जॉन मेरे पार सक्सेश्फुली आइटम एड़ दो रहे हैं सही है और यह आपकी जो मैनेजमेंट हो रही है स्टेट्स की यह रिडक्स से हो रही है अब अगर आप किसी और स्क्रीन पर शिफ्ट हो जाओ और वहां पर यह डेटा फेच करवाओ पकर दो यहां से मैं निक को रिमूव करता हूँ मेरे पास सक्सेश्फुली रिमूव हो चुका है वो डेटा जो मैंने वहां से रिमूव किया था अब यहां पर हमने क्या किया था थोड़ा सा दिख लेते हैं हमारे पास एक रिड्यूसर है जिसके अंदर हमारे पास एक state है to do bucket, ठीक हो गया, ठीक है, उसके अंदर हमने अपने cases बनाए वे हैं, these are called cases, ठीक है, जो reducer के अंदर आपके properties हैं, उनके अंदर आपके function जिनके अंदर आप काम करोगे, वो values consider होगे, तो हम इनको cases भी बोल सकते हैं, ठीक है, एक हमारे पास case है add item का, जहां पर data जब receive हो रहा है, ठीक है, तो वो जो है, आपकी reduce की state को update करेगा, ठीक हो गया, और इसी के साथ आपके पास एक case है, delete item का, ठीक है, जो आपका data delete कर रहा है, लाइक अगर मैं john का भी remove करता हूं, तो, remove successfully from the console and screen as well, ठीक हो गया, अच्छा, अब मुझे पहले आप थोड़ा सा बताओ, यह हम अपने component को देख लेते हैं, कि अगर edit feature, update feature, अगर लगाएं, तो किस तरह लगाएंगे, किसी की अगर कोई opinion, कोई suggestion है, तो पहले वो बताए, कोई बताना चाहेगा, कि वह क्या करेंगे, मेरा, मेरा question यह है, मैं सबसे पहले तो एक edit का button लगा लेता हूं, ठीक है, copy किया, और यहां पर मैंने एक, edit का button लगा लिया, edit, item, और इस button को बन कर दिया, ठीक है, safe किया, और मैं यहां पर दो-तीन data और मजीद एड़ कर देता हूं, सही है, अली, add item, सही है, बिलाल, edit, अब अगर आप देखो, तो आपका जो data है, हर individual data के साथ आपके पास दो button शो हो रहे हैं, सही है, तो मुझे edit के click पर, सबसे पहले तो जो value है, वो console में चाहिए, ठीक हो गया, सही है, उसके बाद, जो edit का button है, वो replace हो जाए किस से, update के button से, यह वाला edit का button है, delete के नीचे, यह button replace हो जाए किस से, update के button से, और फिर अगर मैं update का button डबाऊं, बलके नहीं, गलत कहा रहा है, एड याइटम का button replace होगा, ठीक है, एड आइटम का button replace होगा, यह बात समझ आ रही है, everyone, मेरी बात किसको उसको अब नहीं समझ आ है, state तो है नहीं, आप लोग बताते रहना और साथ साथ देखेंगे, ठीक है, मैं एक handler बना लेता हूँ, साही है, और सबसे पहले क्या करते हैं, copy क्या, function to edit an item, edit an item, const edit item handler equal to arrow function, साही है, console.log, साही है, और यहां ते कुछ data मिलेगा मुझे data, साही है, बलके data नहीं शाहिए, चलो data भी मिल जाए, और उसके साथ मुझे data की विच आई, data विच आई और की विच आई, ठीक है, यहां मैंने लिख दिया data, colon, comma, data, साही है, और उसके बाद console.log, key, colon, comma, key, ठीक हो गया, ठीक है, से edit item handler को कहां call करूंगा, edit के button पर, this one, callback pass होगा, edit item handler, साही है, index चला गया, which has a key, उससे पहले मैं क्या भीच देता हूं, item, comma, alt shift F, save किया, वापस आते हैं, कहां पर, console पर, बिलाल पर edit कर रहा हूं, मुझे key two receive हुई, data में बिलाल receive हुआ, और अली पर क्लिक किया, key one, अली, और उस पर क्लिक किया, zero और, ठीक हो गया, यहां तक बात किस किस clear है, यहां तक बात clear है, अच्छा, एक बात तो यह है, अब पहले इतना काम कर लिया, अब एक और काम कर लेते हैं, जिस पर क्लिक होना, वो data कहां चला जाए, input field पर चला जाए, यह काम भी जल्ली से हो जाएगा, ठीक है, रिमूव नहीं, नीचे से remove नहीं करना भी, जब तक edit नहीं होगा न, वो तुमने कर दिया होगा, लेकिन खाली तब तक नहीं करना है, जब तक update होना जाए, अगर हमने नहीं करना हो, edit गल्ती से click कर दिया हो, हाँ, वो बात भी है, यह बात भी है, चलो, यह भी सही, सही है, मैंने क्या किया, set input value, सही है, जो मेरी input के state है, which is this one, उसमें मैंने क्या पास करवा दिया, data, ठीक है, safe किया, वापिस आते हैं, A, add, B, add, और C, add, ठीक है, मैं click करूँ कर किस पे, A पर, edit item, A successfully console में चला गया, यह बात clear है, अगर मैं click करूँ किस पर, B पर, edit पे किया, B हो गया, और C पर करूँ तो, C हो गया, हाँ, तकरीबन है, लेकिन उस तरह नहीं कर रहा है, यह recommended solution नहीं, मैं कह रहा हूँ, अच्छा, तो चलो बता, आप करेंगे गया, यह तो देखो, मैंने data वहाँ तक पहुंचा जिया, अब सबसे पहले मुझे यह बताओ, कि अपडेट का जो बटन होगा, वो कहां लगेगा, एड़ आइटम के जिगा, तुम कहा रहे हो कि वो होगा, टर्नरी ऑपरेटर, टर्नरी ऑपरेटर, लेकिन, स्टेट तो हमारे पास, यहां से कोई कंट्रोल ही नहीं, औरी टॉगलर की, यहां पर मैं एक सेड़ बनाता हूं, तो यह है, कॉंस्ट, इस इक्वल टू, यूज स्टेट, ठीक है, और इसकी वैल्यू है, इनिशली, विच इस फॉल्स, और यहां पर मैंने इसको दे दिया, इस, एडिट, कॉमा, कॉलन, सेट, इस, एडिट, ठीक हो गया, अच्छा, अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले, आपको समझ आ रहे हैं, ठीक है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमारे पास जो बटन है, एडिटम, सब्सक्राइब, याद रखो, मैप जो हो रहा है, एडिटम का बटन, मैप के बहार है, सब्सक्राइब, यह वाले डिटा आपका मैपिंग में है, विच इस एवी सी, और उनके साथ जो बटन है, add item वाले data आपका map से बहार है yes मैंने इसके साथ एक button बना लिया comma on press disable को भी हम उटा लेते हैं disable को तो हम बिल्कुल हिटा लेते हैं on press हम use करेंगे इसको हटा लिया और यहां मैंने कर दिया update item ठीक है save करूँ अगर मैं तो मेरे पास add item के साथ एक button आगया update item ठीक है इस तरह नहीं करना अगर edit item हो गया हो तो सिर्फ update item वरना add item उसके लिए क्या करते हैं मैं टर्णर्व अपरेटर करता हूँ is edit अगर तो है इसका यह मतलब है इसको मैं यह भी लिख सकता हूँ double equal to true या फिर मैं यह भी लिख सकता हूँ triple equal to true ठीक है लेकिन अगर मैंने किसी ऐसी state को किसी ऐसे data को अगर जिसकी value boolean है अगर इस तरह लिख दिया है तो that means वहाँ पर true return होगा ठीक है अगर मैं इसको false करना चाहूँ तो मैं यहां लगा दूँगा देश या double equal to triple equal to false मैंने लिख दिया is edit अगर तो है तो फिर आपने क्या शो कराना है अपडेट आइटम का बटन वर्ना फिर अब अगर हम देखते हैं कि हमारे पास क्या आ रहे सेफ करूं अगर मैं तो मेरे पास अब सिर्फ एड़ आइटम आ रहे अपडेट आइटम भी आ सबको समझ आ रहे हैं यहां तक अगर तो मैं इसको जब यह जो हमारे पास एड़िट आइटा दिया मैंने बोला सेट इज एड़िट को क्या कर दो इज एड़िट को कर दो ठीक है ट्रू हो गया सेफ करते हैं और अब अगर मैं क्लिक करता हूं किस पर सी पर एड़ आइटम बटन रिप्लेश्ट विद दी अपडेट आइटम बटन कैंसल मैं डिलेट करूं कि अटा दिया है यह दो एडिशनल फिक्शर दें यह चल जाएगा यह चल जाएगा ठीक है ओके अब हमें एक और हैंडर बनाना होगा अपडेट आइटम का कॉपी फंक्शन टू अपडेट एन आइटम अपडेट एन आइटम अपडेट एन आइटम इक्वल टू एन एरो फंक्शन सभी है और वहां पर कॉंशोल कर आलो कि भाई क्या है हलो सभी है अपडेट आइटम को कहा कहा कॉल करेंगे हैं यहां पर अपडेट आइटम सेफ किया आतों में आपर कुंसोल में और अगर मैं अपडेट आइटम पर क्लिक करूँ मेरे पास हेलो आज ठीक हो गया? ठीक है हम क्या करते हैं यह जो एरिया है इसको हम एड़ कर देते हैं यहां पर भी ठीक है अपडेट आइटम भी हमारे पास डिजेबिल है जब तक कुछ लिखा ना जाए अच्छा मैं क्या करता हूँ कि भाई निउ वैल्यू जो है मुझे कुंसोल करा दो तो निउ वैल्यू क्या होगी हमारे पास इन्पुट वैल्यू इन्पुट वैल्यू सेफ किया वापिस आते हैं कहां पर यहां पर यहां पर मैंने लिख दिया ए एल ए एक्स एक सेकेंड यार यह जो है ना इन्पुट फील्ड स्टाइल एक्वल टू फॉन्ट साइज ट्वेंटी सेफ किया ट्वेंटी फाइव ठीक हो गया पर आउ और मैं लिखूँ अपडेट आटा अपडेट टीड वैल्यू तो मेरे पास आगए मिरे पास की नहीं की कहां से लाएंगे जी ऐड़िट आइटम वाले से कहां से लाएंगे की तो दिखो की तो यह रही एड़िट आइटम का अगर आप इसके function का scope check करो कहां से कहां तक है, line number 31 से लिएका 37 तक है, तक है, after line number 37, its scope is now removed, जी आसिम भाई, की कहां से लाएंगे, की तो यह रही न, ऐसा करके देख लेते, ठीक है, क्या करते हैं, एक और state बनाते हैं, const, state is equal to use state, तो है, अच्छा, इसकी default value क्या होनी चाहिए, empty string, e, set key, ठीक है, जैसे ही, यह कोई भी edit item पे click हो, उसके बाद क्या करो, आप यह करो, उसके बाद set key में put कर दो, क्या, key, ठीक हो गया, safe करते हैं, और हम वापस आते हैं, अब अगर मैं, Alex के साथ key को console करा हूँ, कॉमा key, तो मुझे आना चाहिए, मैंने c को edit किया, और यहां लिख दिया, cat, update item में उसने मुझे दिया, cat और to, ठीक हो गया, हम आते हैं जल्दी से, अब मुझे बनाना होगा, एक reducer का, reducer में एक case, जो हमारे इस function को की मदद से, हमारी जो states हैं, हमारी जो screen है, उनकी functionality को update करेगा, साहिए, मैं आ ज़ता हूँ, कहां पर, कॉमा, update, item, equal to, colon, state, action, ठीक है, मैंने बोला भाई, मुझे दिखा दो, payload में मुझे क्या मिल रहा है, console.log, payload, ठीक है, और let, this is equal to action, ठीक हो गया, और यहां से क्या मिलेगा, payload, ठीक है, payload, colon, comma, payload, ठीक है, payload तो हो गया, तेफ किया, अब ज़रा गौर से समझना में सवाल करने लगा हूँ, ठीक है, मैंने लिखा, let, अब टार्गेट, सॉरी, अब डेट, डेटा, एक्वल टू अबजेफ्ट, सही है, इस पर मैंने लग दिया, new, value, equal to, input value, input value, ठीक है, और, key जो है, मैंने, ऐसे ही छोड़ दी, इसकी value नहीं दे रहा, इसका क्या मतलब है, line number 45 में, मैंने, key दे दी, उसकी value नहीं दी, जिसको पता है, वो बस बताएंगे, मुझे बता है, पता है, और बाकी, कोई बताना चाहिए, यह देखो, आपके पास, जब object होता है, object में आपके पास, key और value क्या pairs होते हैं, मैंने, एक value दे दी, new value, उसकी value है, input value, फिर एक property बनाए, key, उसकी में value नहीं दे रहा, क्यों? नहीं बता? आपको? वो तो एक property होगा नहीं, object की दूसरी property बनाए, key, उसकी value नहीं दी, तो वहाँ क्या जाएगा? empty string क्यों? empty string तो दिया जाए, तो अगर मैं यूँ गर दूँ, तो empty string जाएगा? अगर आपने कोई इस तरह का scenario, कभी आपने object में कोई ऐसी property रखनी है, जिसका जो property name है, वो ही value भी है, तो आप खाली ये लिख दोगे आपका काम होगे. Yes, जो property value भी, अगर इसी नाम से रखी भी है, वो automatic उसको उठा के लिए है, ठीक है? हम क्या करते हैं? मुझे क्या करना है? मैं reducer में आया, update item को सबसे पहले तो मैं, यहां से export कर देता हूँ, update item, safe किया, crud में आ जाते हैं, और यहां से मैं मंगबा लेता हूँ, किसको, update को, update item, alt shift of safe, और अब मैं आता हूँ, कहां पर, इन दोनों को मैं commit कर देता हूँ, इन दोनों की need नहीं है, और, अब्डेट, dispatch, dispatch करो, किसको, इस function को, update item को, एक second, मैंने update item इदर भी same लिखावा है, उदर भी same लिखावा है, यह मसला करेगा, ठीक है, इसको कर देते हैं, update item, handler, copy गया, और हम जाते हैं, अब्डेट आइटम, handler, ठीक है, अब यह जाप्डेट आइटम है, यह वो function है, जो आपको reducer का dispatch function है, यहाँ पर मैंने भेज दिया, update, data, ठीक हो गया, safe किया, वापस आते हैं, A, B, C, यह हो गया, ठीक है, मैं C को edit कर रहा हूँ, ठीक है, C को मैंने click किया, मेरे पास C की value console में चली गई, और मैंने उसको कर दिया, C, ठीक हो गया, अब अगर मैं, update item पर click करूँ, मेरे पास payload में मुझे एक object receive हुआ है, ठीक है, object में मेरे पास दो value है, एक key, एक new value, ठीक है, तो key में आपने क्या सीखा, कि भाई, new advanced JavaScript, which also called ikma script, में आपके पास ये, एक new feature था, कि अगर आपने object की कोई property बनानी है, और उसकी जो value है, वो उसका भी वोही नाम है, तो आप खाली एक ही डाल दो, वो property को उठा के लिए आएगा, चाहिए हैं, और उस value के साथ शोगर आते हैं, हम आगे बढ़ते हैं, continue करते हैं, reducer में आया, मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले अपने जो state से हमका clone लेना पड़ेगा, let, to do, array, एक दो तो तीन, state, dot, dot, to do bucket, ठीक हो गया, to do bucket, clone, dot, splice का function यूज़ कर रहा हूँ है, splice, हाँ भई, इसमें splice के function में, किस-किस का पता है, क्या क्या आएगा, initial, कहां से start करना है, कितना remove करना है, और क्या data वहाँ पर add करना है, ठीक है, मैं आता हूँ यहाँ पर, मैंने लिखा सबसे पहले, payload, dot, की, तही है, payload.key से शुरू करो, ठीक है, comma, one, एक remove करो, update करो, किस से है, payload, dot, new value, copy गया, ठीक हो गया, यह मेरे पास, to-do bucket, clone मेरे पास, update हो गया, तभी है, फिर मैंने क्या किया, state, dot, to-do bucket, equal to, state dot, to-do bucket, equal to, to-do bucket, ठीक है, save करते हैं, और अब हम चला कर देखते, अब अब हम आइ, अब हम आइ, पर बिलाल पर विच इस भी इसको मैं बिलाल कर देता हूं ठीक है और आपने बी को देखना है कि हमारा जो फंक्शनलिटी लॉजिक हमने जो लिखी है क्या वो सही है या नहीं अपडेट पर मैंने क्लिक किया सक्सेस्पुली मेरे पास बिलाल अपडेट हो गया लेकिन ना तो वह डेटा खाली हुआ ना तो अपडेट का बटन रिमूव हुआ है सही हम क्या करेंगे कहां पर मैं आया किदर अपडेट हैंडर जैसे ही यह चल जाए सबसे पहले क्या करो सेट इंपुट इंपुट वैल्यू इसको कर दो एंप्टी स्ट्रेंग ठीक है सेट इस एड़िट इसको क्या कर दो पॉस्स तरहिए लेकिन लेकिन जब आपका सक्सेस्पुली डेटा हो गया सब कुछ तो उसके बाद आपको चाहिए कि भाई जो आपके पास की रखी हुई है आप उससे भी रिमूव करते हैं ठीक है तो हम की भी उड़ा देते हैं इसको पहले करेंगे सेट की इकुल टू एंट एंप्टी स्ट्रेंग सेफ किया एक दफार दुबारा से आते हैं महेंग्या एपर एडम और अपडेट आइटम पर मैंने क्लिक किया सक्सेस्पुली मेरे पास डेटा अपडेट हो गया मैं चारहों कीबोर्ड भी क्लोज हो जाए उसके लिए क्या करेंगे रियक्नेटिव यहां से मंगवाया मैंने कॉमा कीबोर्ड कीबोर्ड की चीज़ें अगर आपने यूज करनी हो तो उसके लिए आपके पास कीबोर्ड की एपिया यह जो रियक्नेटिव से मिलेगी तो यह मैं लिखा कि लास्ट में कीबोर्ड डॉट डिसमेस ऐसे कि धिस्विक फीचकु सब्वाजब करेंगे तो आपके कीबोर्ड को लोज करते ठीक है आता हूं किस पर मैंने सीगी फटैक्ट किबोर्ड क्लोज नहीं कर रहा हूं मैं फटेंट और जैसे मैंने क्लिक किया कीबोर्ड क्लोउज ठीक हो गया अब अगर जी बिल्कुल कीबोर्ड के बहुत सारे फंक्शन बिल्कुल कोई फर्क नहीं आ रहा है ठीक है इसके फंक्शन पड़ो अब अगर अपडेट आइटम और एडिट आइटम के फंक्शन में किसी का कोई सवाल है तो वो पूछ ले और यह रहा आपके केस अपडेट आइटम का जो आपने लिखा है जी रिवाइस करवा दूं ठीक है देखो सबसे पहले आपने दो स्टेट्स बनाई इस एडिट इनिशेली फॉल्स और एक अपने स्टेट बनाई ताइए की जो आपकी की को टार्गेट करेगा मैंने एक टर्नरी केश लगाया टर्नरी आपरेटर लगाया कहां पर बटंस पर अगर तो इस एडिट का बटन आपके पास ट्रू है तो भाई बता दो कि भाई डेटा अपडेट होगा और अगर नहीं तो फिर एड नहीं, गोगया, अच्छा, उसके बाद मैंने एक edit का function मनाया, जितना भी data render हो रहा है उसके साथ चाहिए, उसके call-back function में उसके function में मैंने parameter में भेज दिया, जो भी मेरा data था, और जो भी मेरा index था, मेरा जो edit का function है, अगर मैं उसमें जाओ, मुझे डेटा में डेटा मिल रहा है जिस डेटा पे मैंने क्लिक किया था यानि जिस आइटम पर लाइक, एडम, बिलाल, कैट और की में उसका मुझे इंडेक्स नमबर मिल लिए सबसे पहले तो मैंने टॉगलर जो मेरे पास था उसका मैंने टू कर दिया, ताकि अब मुझे UPDATE का पटन दिखे, एड का न दिखे क्योंके अब मुझे कुछ नहीं कर ले तबी Input Value में मैंने पास करवा दिया डेटा ताकि जिस डेटा पे मैंने क्लिक किया है, वो Input Value में शिफ्ट हो जया है ठीक है उसके बाद मैंने target कर लिया कि को कि कौन सी की पर click हुआ है ठीक हो गया उसके बाद मैंने function मनाया update handler का जिसने आपका एक data collect करा एक object के अंदर जिसके अंदर new value में आपके आपके पास input value है और आपके पास key है ठीक है यह key किस तरह आईगे यह मैं बता चूँँ मैंने एक action dispatch करा update item का और उसमें मैंने update data भेज़ दिया update data का अगर हम case देखें जाकर update item के यहां पर payload में मुझे data receive होगा कौन सा data यही update data जो अभी आपने भेज़ा है line number 43 ठीक हो गया अच्छा मैंने क्या किया to do bucket का clone बनाया क्लोन बनाने के बार मैंने उस पर array का एक function लगाया splice का जो क्या करता है कि उसके पास parameter में आप एक दो तीन कुछ भी भेज़ ज़कते हैं अगर तो तीन parameter भेज़ रहो इसका क्या मतलब है कि किस area से target करना है जो मैं की भेज रहा हूं मैंने बोला यहां से target करो एक को remove करो और जो में पार new data array new value की शुरत में उसको वहां पर put कर दो फिर मेरे पास जो state थी उसको update कर दिया मैंने टू-डू-बकेट क्लोन से एक दफ़ा बिलाल को दबारा करते हैं ख्लिक क्या और खान एच एएन अपडेट आइटम सक्सेसफुली अपडेट हो रहा है उसके बाद मैंने क्या कहा कि भाई जो सेट सेट था उसके टॉगलर को भी क्लोस कर दो इन्पुट वैल्यू को भी क्लियर कर दो की को भी क्लियर कर दो और जो की बोर्ड है उसको भी कतम तर ठीक है यह आपका हो गया क्रड ऑप्रेशन रिडेक्स के साथ कंप्लीट और अब आप बताएए कि डिलीट ओल का अगर हम बनाएं तो क्या बनाएं